नमस्ते शुती के किचिन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है जैसे कि हम सब जानते हैं कि होली का त्योहार आने वाला है और होली के त्योहार पे सभी के घर में तरह तरह के पक्वान बनते हैं जिसमें सबसे कॉमन पक्वान होता है नमक पारे नमक पारे सभी के घर में बनाये जाते हैं होली पेप तो आज मैं आपको एक डिफरिंट स्टाइल के नमक पारे बताऊंगी जिसका नाम है चिली गार्लिक नमक पारे तो आएए हम देखते हैं कि इसके लिए हमें क्या क्या इंग्रीडियेंट्स की आवश्यक्ता होगी यहाँ पे मैंने अपने मैजरिंग कप से दो कप मैदा ले लिया है ये मैंने वन टी स्पून अजवाइन ले लिया है ये मैंने दो हरे मेच्स 8-10 लेसं और दो छोटे टुकड़े अत्रक के लिए उसको मिक्सी में ऋभ्राइन कर लिया है ये उसका पेस्ट बना लिया है ये दो छोटे चमच गी के ले लिये मैने 2-2.5 छोटे चमच मैंने सूजी ले लिया है और ये मैंने नमक आप अपने स्वाथ के साब से डालीए यहाँ पर मैं 1 टी स्पून नमक डाल रही हूँ और ये दूद आटा गुनने के लिए दूद मैंने इसले लिया है ताकि जो हमारे नमक पा रहे हैं वो एक्तम क्रिस्पी बने अब हम जिव मैदा हैं इसमें हम सारी चीज़े डाल देंगे यह किक करके यह हमारा नमक डाल दिया हमने यह हमारी सूजी अजवाईन अद्रग लेसन हर इमेज जो हमने ग्राइंड कर लिये थे मिक्सी में और यह घी अब हम इसे थोड़ा थोड़ा दूद डाल के इसका डो तयार कर लेंगे अब आप यह देख सकते हैं यह जो मेरा आटा है मैंने इसे तयार कर लिया है आटा जो है वो टाइट गूल दे यह मेरा आटा तयार हो किया है अब मैं इसके नमक बारी बनावनी है यह जो मेरा आटा है यह मैंने दस मिट के लिए ढखके रख दिया था अब मैं इसमें से एक बड़ा टुकड़ा लूँगी इसका भी मैं वनफोर्थ हिस्सा आटे का वनफोर्थ हिस्सा मैंने लिया थोड़ा सा सूखा आटा मैंने डाला अपने चकले पर और अब इसे मैंने बेलना शुरू किया यह आप देख सकते हैं यह मैंने इसको अच्छे से पूरे चकले पर बेल लिया है अब मैं इसके कट कर लूँगी आप इसके अपने मन चाही शेप्स दे सकते हैं आप इसे इसको हमने डामेंड शेप्स दे दिया है आप इसे जिस भी शेप में चाहे उसमें काट सकते हैं यह मैंने काट के और अब मैं इसको अपने प्लेट में निकाल लूँगी अब आप यह देख सकते हैं मैंने इसको डामेंड शेप में काट के रख लिया है और अब मैं इसे फ्राइ करूंगी जो मैंने तेल निकाला है फ्राइ करने के लिए अपनी कडाई में यह गरम हो चुका है तो मैं इसमें अपने सलोनी डाल दूंगी दीरे दीरे यह पक रहे हैं और इसे मैं दीमी आज पर ही सेख रहे हूं जब तक यह थोड़ एसे प्रिस्पी और ब्राउन नी हो जाते, लाइट ब्राउन, बहुत जादा ब्राउन ने, तब तक आप इने दीमियाज भी पकाईए, अब आप यह देख सकते हैं, यह जो हमारे नमक पा रहे हैं, यह अच्छे चा सिगर हैं, और यह लाइट ब्राउन हो गए हैं, कलर में अपन तो आप इसमें ग्रीन चुली की मात्रव बढ़ा सकते हैं, और अगर आप इसे बच्चों के लिए बना रहे हैं, तो आप सिर्फ और सिर्फ लैसन अत्रे कपीज डा सकते हैं, थाइम्स फॉर वाचिंग